नमस्कार दोस्तों डेली जी के आई की स्टेडिम आपका स्वागत है और आज राज्तान साहित्ते के और उनके साहित्तेकार को के कि सत्त टॉप इंपोर्टेंट क्यूशन अध्यान करेंगे और अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको मेरा वीडियो फसंद आए तो प्लीज यो लाइक हो से करें तो अध्यूशन है अपनका वेली किर्शन रुकमरी पुस्तर के रचेता कौन है तो अंसर है पर्तिराज राठोड अगरा क्यूशन किसे जोतपुर की ख्यात भी का जाता है तो आंसर बांक के दाशरी ख्यात को अगला क्यूशन राजस्तान की वैफ जाती जो प्रामप्रागत एतियासिक समय से साहित्य सर्जक रही है तो आज से चारन जाती अगला क्यूशन ने किस ख्यात से ग्यात होता है कि विकानेर के मा राजा रता सिंग द्वारा अपने सामनतों को कन्यावद रोकने के लिए पर्तिग्या करवाई गई है तो आंसर इस या दयाल दाजरी ख्यात अगला क्यूशन है पदम नाम द्वार रिष्टित वग गरंथ जिसमें जालोर के चोवान कानर देव एम वीरम देव थथा अलावदिन खिल जी के मद्य संगर्ज एम वीरम देव एम अलावदिन खिल जी की पुत्री फिरोजगा प्रेम परसंग का वर्णन है तो आंसर कान ने परबंद में सो दोग्टर श्याम सुनुदरदास हिंदी बासा हो साइतने नामक पुष्तक में राजिसतान को बासा विग्ञानिक देश्य के आदिक निकट माना आए तो आंसर गुज्राती के अदिक निकट माना है अगला क्यूशन है राजिस्तानी बास का प्राचिंतम गरंथ है तो आंसर इसका बरतेश और बावबली गोर अगला क्यूशन राजिस्तानी बासा के विद्वान वाय राजिस्तानी में रामाइन के रचेता कोन है तो आंसर संत हनवंत किंकर अगला क्यूशन हमीर राजो वा हमीर कावे के रचनाकार कौन है तो आंसर इसका सारंग देव अगला क्यूशन राजस्तानी बासा में पातल और पितल की रचना की थी तो आंसर कनायलाल सेट्या ने अगला क्यूशन है पर्थिरार राजसो का चंदरवर्दाई वंस बास के सूरे मलका रुकमनी हरन विठल दास आदी फर्दान गंत की साजते के परवंद कावे के रूप में मिलते है तो आंसर चारने साजते में अगला क्यूशन है राज्तान में नई कविता की जनक कोन है तो आंसर जे सिंग नीरज अगला क्यूशन है मून आट नेंशी का पर्षिद गरंत है तो आंसर मून नेंशी की ख्यात है अगला क्यूशन है वी शिवदाज गार्डन द्वारा रचित हुआ गरंत जिसमें अचलदाज खीची और मांडू के सुल्तान होसंग साथ गोरी के मद्दे यूद का वर्णन है तो आंसर जे अचलदाज खीचीरी वन्चिका में अगला क्यूशन शिता राम लालत द्वारत तयार राष्टानी भासा का सब्द कोस में कितने सब्दों को अनुमानित संग्रेया है तो आंसर इसका पांच लाग अगला क्यूशन डिंगर सब्द प्राए गुनिश्वी सदी में प्रियुक्त हुआ समथ ठारा से युगेतर में जोत्वर के किस कमी की रचना कुकवी 32 में पहली बार इसका प्रियोग हुआ माना जाता है तो आंसर बाकिदाज की में अगला क्यूशन राजस्तानी कहावता की रचना है तो आंसर मुली दर्व्यास की अगला क्यूशन मारवाडी बासा का साहित्यक रूप है तो आंसर डिंगर अगला क्यूशन प्रेम और संगार का सरस लोग कावे डोला मारूरा दोआ की रचेता कोन है तो आंसर है कवी कलोल अगला क्यूशन चार्णी साहित्यके दो मान वर पर्मु कलाकार कोन है तो आंसर मांकिदाज और दयालदाज अगला क्यूशन रस मंजरी वर राग माला नामक संगीत गर्नतों के लेक कोन है तो आंसर है पुंडरी क्विठल अगला क्यूशन मार्वाडी पासागा फर्तम व्याकरन लिखा गया था तो आंसर है रामकरन आसोपा के दोआरा अगला क्यूशन अक्वर के नव रतनों में एक परतिरा राटों ने अपने किज गरंत में करशन एम रुकमरी के पंडेन को ततकाली समाज के परिफ्रेक्ष में लिखा जिसे पांच वबेद भी कहा गया तो आँसे बेली क्रिशन रुकमरी अगला क्यूशन है किस समत के आसपास के नवीन राइस्तान के सहित्तिक इतियाज का प्रार्यमी काल मानना चाहिए तो आँसे समत 1520 आगला क्यूशन है डॉक्टर टेशी टोरी ने डिंगल का हेरोज किसे का आए तो आँसे पर्तिवरार राठोड को अगला क्यूशन देश दरपन आर्क्या खान कल्प दुर्मोन राठोडरी ख्यात आज पर्सित करतिया का लेका कोन है तो आँसे दयाल दास अगला क्यूशन गीरदर आश या द्वारा लिखित डिंगल बासा का गर्ण कोन सा हे तो आँसे सगत सिंग रासो अगला क्यूशन चंधर वर्दाई का पर्तिव राठो और पर्तिव राज के बेली क्रिशन रुकमनी का संबंद है तो आँसे चारन डिंगल साहिते से अगला क्यूशन परताप और मान्चिंग की बेट का वर्णन किस ख्यात में मिलता है तो आँचे नेंडशीरी ख्यात में है अगला क्यूशन है बारा इसर तेजसी पदमाचाणी मीशन आनन्द फार्सो दूदो डूंगर सी जीमी चाणी नेता हर्दास रांसिंग बारा चतूरो बीटुडर सी आदी लेकक चाणी साहते के किस रूम में जुड़े है तो आँचे इसका गीत के रूप में अगला क्यूशन राजस्तान में नव जागरन के फर्तम कभी कौन थे तो आँचे सूरे मल मिसर अगला क्यूशन है किस एतियासी गरंत में अजमेर के विकास का वणनन है तो आँचे पर्थिराज विजे में जो जयानक द्वारा लिखाया है अगला क्यूशन कभी सूरे मल मिसर की रचनाए है तो आँचे रहे पर्मुक रचनाए वीर सत्साई बलवन्स विलास और वन्स बासकर अगला क्यूशन आदोनिक भारतिय आरे बासाओं की जन्दनी अबरंस है इसलिए एतियासी बोगोलिक एम बासा वेग्यानिक आदार पर राजिस्तान की उत्पति मानी जाती है तो आँचे रहे इसका गूजरी अपर्बरंस से अगला क्यूशन अचलदाज खीची रिवन्ची का कि से लिकी सरव परतम रचना कई जा सकती है तो आँचे रहे चारण की अगला क्यूशन धर्ती दोरारी राजिस्तानी कविता के लेका कौन है तो आँचे कनेलाल सेटिया अगला क्यूशन चारण कवियों दोरा प्रियुक्त राजिस्तानी बासा का परशनी साहते रूप कौन साए तो आँचे डिंगल अगला क्यूशन मारवारा परगनारी विगत करती के लेका कोन है तो आँचे मून और नैंसी अगला क्यूशन किस ने राज रुपक की भूमिका में डिंगल को राज्तानी बासा का है तो आँचे पंडित रामकरन आसो पने अगला क्यूशन बासा भूसन ग्रंद की रचेता का नाम क्या है तो आँचे जस्वन सिंग जोदपूर वाले अगला क्यूशन ब्रह्मबट भाट डाड़ी चारण आदी वीरुत गायक जातियों की करतियों को किस नाम से जाना जाता है तो आंसर है संत साइट्य के नाम से अगला क्यूशन है अंबिकदत व्यादवर राचित राजस्तान का पहला हिंदी उपन्याज अबलाओ का इंसाफ कब परकासित हुआ तो आंसर है गुद्णी सो 27 स्विश्व में अगला क्यूशन लोग साहित्य में किस विद्या का देन अनुशीलन नहीं किया जाता है तो आंसर है चार्णी साहित्य का अगला क्यूशन घर तो एक नाम है बरसे रोक के लेखक है आंसर है अर्जुन देव चारण अगला क्यूशन जैनाक द्वार रचित पर्तिराज विजए की वीशे सामगरी क्या है तो आंसर है इसमें पर्तिरा तत्य गुणों वप्राकर्मों का वंडन है अगला क्यूशन हमें इन माका में चोवान को क्या बताये गया है तो आंसर सूर्य वनसी अगला क्यूशन वह कौन सा फर्तम अंग्रेजी इतियासकार था जिसने राजस्तान की जागिरदारी वेश्था पर लिखा तो आंसर कर्णल जैम टोड़ अगला क्यूशन जैपूर के किस कवी ने मंडन पराग मरकंड अंग अंग्राज चांद ने विशाती चंद सिर्व राज है कहकर राजमेल में गुजारे अपने बासंती दिनों को याद किया है तो आंसर देवरीची भट अगला क्यूशन है व्यद्य मंडन साकुन मंडन कोडन मंदर वास्तु मंडन गरंतो एम देव मूर्थी परक्रण के रचेता को ने तो आंसर मंडन अगला क्यूशन राज्तान की राजगरोन का सांस्कृति के देन नामक पुष्टक के लेका का नाम है तो आंसर रागवेंदर सिंग मनवर अगला क्यूशन राज या रा सोटा नामक गरंत के रचेता को ने तो आंसर करपा राम अगला क्यूशन आदुनिक राज्तानी साहित्ते का पहला उपन्याज कोन सा है तो आंसर कनक सुंदरी अगला क्यूशन है संस्कर्थ का मूल आदी गरंत जिसे वेदो को माना जाता है वेशे ही कोन सा गरंत हिंदी का मूल है जो डिंगल में है तो आंचे पर्तियार रासो अगला क्यूशन केशिरी सिंग बारत द्वार रचित चेतावनी रिया चुंगट याने दिल्ली दर्बार में जाने चे रोका था तो आँचे फते सिंग को अगला क्यूशन सुन्दर विलाज की रचिता कोन है तो आँचे सुन्दर दास अगला क्यूशन मीरा बाईद्वार और जचित पर्मुगंद कौन कौन से तो आँचे राग सोटान, राग गोविन ओत पद्वावली अगला क्यूशन कहे दो आके डंटे रिचोट, मारवार नई रहसी ओट कविता किस कविकी है तो आँचे जैनाड व्याज की अगला क्यूशन है वीर रस में डिंगल कावि की रचना का छरे किसे जाती को है तो आँचे चारण और भाट जाती को अगला क्यूशन हिंदी का मा कावि किसे माने जाते तो आँचे पतिवार राशोद को आगला क्यूशन राज्तानी लोग साहिते को लीपीबत करने का सरे जाता है तो आज से जैनियों को अगला क्यूशन वी सरसज के लेका कोन है तो आज सूरे मल मिस्टर तो फ्रेंड अभी तक आपने मेरी चेनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब जरू कर ले और वीडियो को लाइक और शेयर करें अगला क्यों से ने बारह सो सित्याण में में राज्तानी साहित्य की व्याकरण रचना का नाम क्या है तो आंसरे व्याकरण अगला क्यों से ने राग मंजदी एम राग माला जैसे परसिस संगीत गर्मतों की रचता कौन थे तो आंजाए पुंड्रिक विठर अगला क्यों से ने खुमान रासो नामक गर्मत की रचना किस ने की तो आंजाए दल्पत विजे ने अगला क्यों से ने आद वने की हिंदी साहिते में कनायलाल सेट्या मेग राज चतुरवेदी था सत्य प्रकार जौसी का संबंध तो आंसर इसका कविता साहिते से अगला क्यूसेन है पंडित गिर्दर सर्मा नवरतन का जनम का हुआ था तो आँचे जाल रापाट जालावाड अगला क्यूसेन है आठी सताब जीके कोल्य माला नामगरंत में बार्थ की ठारा देशी बाषाओं में माराड की बाषा किस नाम से व्यक्त की गई है तो आँचे मरवाणी से अगला क्यूसेन राजवलब सिल्पी मंदर की रचना है उन्हें किस राजजगा सान रक्षन प्राप था तो आँचे मारा नंकुम्बा का अगला क्यूसेन पिंगल सेली में रचित वीजेपाल रासो जिसमें यदिवन सी राज़ वीजेपाल जो वीजगड करोली के राजा थे कि दिग्विज का वर्णन किया गया है के रचनाकार को ने नलल सिंग अगला क्यूसेन फिल्लिम गीतकार बर्त व्याज की जन्नम भूमी का है तो आंसे बीका नेर तो फ्रेंड्स आपको मेरे सत्तर इंपोर्टेंट क्यूसेन जरूर पसंद आए होंगे तो प्रिलीज आप मेरे चिन को सब्सक्राब जरूर करें और वीडियो लाइक और सेज ज